हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? फ्रेंड्स, आज का ये जो वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने जा रहा है, क्योंकि आपको इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ कि विदाउट नोटेशन, यानी कि आप गाने को सुनकर किस तरह से उस गाने को आप mouth organ पे बजा सकते हैं। सिर्फ गाने को आपको सुनना है और सुनने के बाद आप गाने को mouth organ पे यानी कि harmonica पे बजा सकेंगे। आपको कोई नोटेशन की ज़रूरत नहीं है, कोई नोट्स की ज़रूरत नहीं है। विदाउट नोटेशन बस गाने को सुनकर आप गाना बजा सकते हैं harmonica पे। तो जो trick मैं बताने जा रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट trick है और बहुत ही इजी trick है। आप इस trick को अगर समझ जाएंगे तो आप गाने को बजा सकते हैं बस एक बार सुनकर। तो पहले मैं बता दूं, वीडियो पे आप बने रहिएगा। अगर इस वीडियो को अच्छी तरह से आप समझ लेंगे तो आप कोई भी गाना harmonica पे प्ले कर सकते हैं बस सुन के। तो देखिए, अगर आपके पास 24 होल्स का mouth organ है, अगर टावर है, तो आप जानते हैं कि तीन ऑक्टेव होते हैं, lower octave, middle octave, higher octave. Lower octave एक से लेकर आठ के बीच में बस बजता है, नौ से लेकर सोलह के बीच में मिडिल ऑक्टेव बजता है और सत्रह से लेकर चौबीस में हायर ऑक्टेव बजता है। तो कुल देखिए बारह नोट्स होते हैं, सा रे ग म प ध नी, ठीक है, ये सात नोट्स हो गए। और रे कोमल, ग कोमल, म तीव्र, ध कोमल और नी कोमल। ये कोमल जो है या तीव्र है, ये स्लाइडर को प्रेस करने के बाद ये पांच नोट्स बजते हैं, ठीक है, जहाँ पे आपको स्लाइडर को प्रेस करना होता है। तो सात नोट्स सा रे ग म प ध नी विदाउट स्लाइडर प्रेस किए आप बजा सकते हैं। और ये पांच, ये जो कोमल नोट्स हैं या तीव्र नोट्स हैं, इसमें आपको स्लाइडर प्रेस करना पड़ता है। तो ये बारह नोट्स में भी कोई भी गाना इस बारह नोट्स में बजता है, ठीक है। तो ये मिडिल ऑक्टेव में आपको बारह नोट्स मिलेंगे, पाँच नोट, पाँच नोट्स स्लाइडर दबाने के बाद और सात नोट्स विदाउट स्लाइडर। यही आपको लोअर ऑक्टेव में भी बारह नोट्स मिलेंगे और हायर ऑक्टेव में भी आपको बारह नोट्स मिलेंगे, ठीक है। तो इसी बारह नोट्स में ही आपका सब गाना बजता है। कभी-कभी आपको मिडिल ऑक्टेव से आपको हायर ऑक्टेव में आना पड़ता है या फिर हायर ऑक्टेव से लोअर ऑक्टेव में आना पड़ता है, लेकिन गाना बजता है ये सी बारह नोट्स के अंदर, ठीक है, बारह नोट्स के यूज़ करके ही बजता है। अब जैसे समझ लीजिए आप एक गाना बजाना चाहते हैं विदाउट एनी नोटेशन, बस गाने को सुनकर। तो पहले तो आपको गाना को सुनना है अच्छी तरह से, दो तीन बार आप गाने को अच्छी तरह सुन लें ताकि गाना का जो ट्यून है आप धुन अच्छी तरह से समझ लें, आपके ब्रेन में वो रिकॉर्डेड हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर गाने का धुन आपको मालूम नहीं होगा, धुन ठीक से मालूम नहीं होगा, तब आपको बजाने में तकलीफ होगी। इसलिए गाना आप बहुत अच्छी तरह से सुन लें, ट्यून को अच्छी तरह से सुन लें। उसके बाद आपको क्या करना है, ज़्यादातर गाने देखिएगा जो मिडिल ऑक्टेव है यानी कि नौ से लेकर सोलह के बीच का जो होल है इसी के अंदर से शुरू होता है ज़्यादातर गाने। कुछ कुछ गाने हैं लोअर ऑक्टेव से भी शुरू हो सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर गाने आप देखेंगे कि नाइन से लेकर सिक्सटीन के बीच में ये जो होल्स हैं उसके अंदर शुरू होगा। तो पहले आपको गाना का ट्यून के हिसाब से आपको थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करना है, ठीक है। जैसे हम 9 से लेकर 16 के बीच में आप, जैसे 9 नंबर होल में आप जानते हैं फूकना पड़ता है, 10 नंबर होल में खींचना पड़ता है, ये तो मैंने आपको बताया हुआ है कि ऑड नंबर होल्स में फूकने पे आवाज़ निकलती है 24 होल्स के mouth organ पे, और इवन नंबर होल्स में खींचने पे आवाज़ निकलती है, ठीक है। तो आप देखिए कोशिश कीजिए, आप 9 से शुरू कीजिए, 9 में फूक के आप देखिए कि गाना का जो ट्यून है वो क्या फूकने से वो क्या निकल रहा है कि नहीं। अगर नहीं निकल रहा है तो आप 10 नंबर पे चले जाइए, खींचिए, देखिए निकल रहा है कि नहीं। अगर वहाँ से नहीं निकल रहा है तो आप 11 नंबर में चले जाइए, 11 नंबर में आप फूकिए, देखिए वो गाने का जो पहला जो ट्यून है वो निकल रहा है कि नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जैसे एक गाना ले लेते हैं, होठों से छू लो तुम, होठों से छू लो तुम, मेरा गीत अमर कर दो, ठीक है। ये जो गाना है होठों से छू लो तुम, जगजीत सिंह जी का बहुत ही पॉपुलर गाना है। समझ लीजिए ये गाना आपको बजाना है, तो पहले आप गाने को सुन लीजिए अच्छी तरह से, उसका ट्यून आप अच्छी तरह से रिकॉर्ड कर लीजिए दिमाग में। अब फिर आप देखिए 9 से लेकर 16 के बीच में आप इस ट्यून को बजाने की कोशिश कीजिए। पहले देखिए 9 नंबर में होल में आप फूक के देखिए, देखिए गाने का जो ट्यून है होठों से नहीं निकल रहा है, ठीक है। तो अब 10 नंबर होल में आप खींचिए, ट्यून नहीं निकल रहा है। अब 11 नंबर होल में आप फूकिए, देखिए ये देखिए बैठ रहा है, एकदम फिट बैठ रहा है। अब हो हो टो, अब टो के लिए सेकंड जो नोट के लिए आप देखिए किसमें, आप पहले ग्यारह में, ग्यारह में आपने शुरू किया, अब 12 में आप देखिए नहीं निकल रहा है। अब तो आप बैक आइए, 10 में आइए, देखिए हो टो, तो 9 10 आपको पता चल गया कि 9 में से गाना शुरू, सॉरी 11 से गाना शुरू हो रहा है और फिर आपको बैक में 10 आ रहे हैं तो फिट बैठ रहा है, ठीक है। हो टो, तो पहले आपको स्टार्टिंग होल वो बहुत इंपॉर्टेंट है, किस होल से आपको स्टार्ट हो रहा है वो अगर आपको पता चल जाए तो बाकी आपका काम बहुत ही ईजी हो जाता है। आपको स्टार्टिंग होल पता चल गया, जैसे देखिए 11 नंबर होल स्टार्टिंग होल है। फिर आप देखिए कि हो टोन उसका जो ट्यून है कहाँ से निकलेगा। आप एक बार आगे 11 नंबर आप फूक रहे हैं तो 12 नंबर में आप खींच के देखिए वो ट्यून निकल रहा है कि नहीं। अगर नहीं निकल रहा है तो आप पीछे जाइए, आप 10 में खींचिए, ठीक है। देखिए वहाँ से निकल रहा है कि नहीं। अगर वहाँ से निकल नहीं निकल रहा है तो आप फिर 9 में एक बार फूकिए। अगर इधर लेफ्ट में देखिए आपको नहीं निकल रहा है तो आप फिर 13 में जाइए, 13 में फूकिए, ठीक है। तो देखिएगा मतलब इसी बीच में कोई ना कोई ऐसा होल होगा जो आपको, जो जिस होल से आपका ये ट्यून निकल जाएगा। जैसे इसमें देखिए क्या बजा रहा हूँ देखिए, eleven eleven ten eleven, eleven ten eleven में होठों से इतना आपका निकल गया, ठीक है। उसके बाद अगर आपने सरगम प्रैक्टिस किया है फ्रेंड्स तीनों ऑक्टेव में, तो आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। ऑटोमेटिकली आपको देखिए पता चलेगा कि ये ट्यून आपको कहाँ से निकलना है। अगर नहीं भी निकलता है तो थोड़ा सा आप एक्सपेरिमेंट करके आगे पीछे होल्स में फूक के खींच के आपका गाना लेकिन धीरे धीरे निकल जाएगा। थोड़ा सा आपको मतलब एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, लेकिन आपका गाना निकल जाएगा। ये तो हो गया जो प्योर नोट्स हैं। अब कभी-कभी ऐसा भी होगा कि आपका, आप एक्सपेरिमेंट जब कर रहे हैं, प्योर नोट्स बजा रहे हैं, आगे पीछे जा रहे हैं, ग्यारह के बाद आप ट्वेल्व जा रहे हैं, थर्टी जा रहे हैं, कुछ कुछ ऐसा नोट्स है जो आपका नहीं निकल रहा है। सारे गम प ध नी जो सात नोट्स हैं इसमें आपका वो ट्यून नहीं निकल रहा है, तब आप एकदम कंफर्म हो जाइए कि यहाँ पे कोमल नोट्स लगेंगे या फिर तीव्र नोट्स लगेंगे, ठीक है। तो उस नोट को निकालने के लिए आप स्लाइडर को दबाइए, ठीक है। स्लाइडर को दबा के आप इलेवन नंबर होल पे फूकिए, ट्वेल्व नंबर होल पे खींचिए, आप देखिए वो नोट निकल रहा है कि नहीं। इसी सात नोट्स में आपको किसी एक जगह दबाने पर वो नोट्स लेके निकल जाएगा, ठीक है। तो बस थोड़ा सा आपको एक्सपेरिमेंट करना है फ्रेंड। एक्सपेरिमेंट करके आप गाने को आधे घंटे अगर आप इस तरह से एक्सपेरिमेंट करेंगे तो गाना आपका वो निकल जाएगा। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे ये गाना है मेरी ज़िंदगी संवारी, जैसे देखिए पहले आप शुरू कीजिए नौ से लेकर सोलह के बीच में आप कोशिश कीजिए कहाँ से निकलेगा। मेरी ज़िंदगी सवारी मेरी, देखिए नहीं निकल रहा है, नाइन से नहीं निकल रहा है, टेन में नहीं निकल रहा है, इलेवन में, इलेवन में देखिए मेरी जिन, मेरी ज़िंदगी यहाँ तक निकल गया। Eleven twelve, eleven twelve thirteen, eleven twelve thirteen में मेरी ज़िंदगी, लेकिन सवारी, सवारी देखिए नहीं निकल रहा है। मैं अगर आगे पीछे भी जाऊं, देखिए मैं आगे पीछे जा रहा हूं, फूक रहा हूं, खींच रहा हूं, लेकिन ये ट्यून नहीं निकल रहा है, टोन नहीं निकल रहा है, ठीक है। तो मुझे यहां समझ लेना चाहिए कि यहां पे मुझे कोमल नोट्स की जरूरत पड़ेगी। अब देखिए जब मैं इसको प्रेस करूंगा तो वो नोट निकल जाएगी। देखिए तो प्रेस करने के बाद निकल रहा है। तो बस यही ट्रिक है फ्रेंड्स, आपको कोई भी गाना पहले सुन लेना है, रिकॉर्ड कर लेना है दिमाग में, फिर नाइन से लेकर सिक्सटीन में आपको नाइन से फूकिए, टेन में खींचिए, इलेवन में फूकिए, आपको स्टार्टिंग होल आप निकाल लीजिए किस होल से आपका गाना फिट बैठ रहा है। उसके बाद बस आपको आगे या पीछे, लेफ्ट या राइट साइड में फूक कर खींच कर वो ट्यून निकालने की कोशिश करना है। जहाँ पर आपका फूकने पर खींचने पर भी वो ट्यून नहीं निकल रहा है तो आप कंफर्म हो जाइए कि वहाँ पे आपको स्लाइडर को प्रेस करना है, तभी वो ट्यून निकलेगा, नहीं तो वो ट्यून नहीं निकलेगा। बस यही फंडा है mouth organ का, to play any song without notation. आप जब प्रैक्टिस करते रहेंगे, प्रैक्टिस करते करते आपका एक दिन ऐसा भी आएगा, बस आप गाने को सुन के ही आपको स्टार्टिंग होल पता चल जाएगा, ऑटोमेटिक पता चल जाएगा कि आपको यहाँ से स्टार्ट करना है। ये एक्सपीरियंस की बात है, प्रैक्टिस की बात है, लेकिन trick यही है, आपको यहीं से शुरू करना है। तो मिलता हूँ अगले वीडियो में फ्रेंड्स, बाय बाय।